Hello everyone, welcome to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे। सो, देखिए, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PhD एप्लीकेशन फॉर्म की। किस यूनिवर्सिटी की तरफ से? तो ये Jadavpur University की तरफ से फॉर्म्स आए हैं या बेसिकली एप्लीकेशंस इनवाइट किए गए हैं। सो आप में से जो भी इंटरेस्टेड है वो अप्लाई कर सकता है। उसी से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड की गई हैं, जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, उसे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और सब्जेक्ट्स वगैरह भी ऑब्वियसली देखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको इनकी वेबसाइट पे विज़िट करना होगा, जो कि है J A D U N I V dot E D U dot in. Links आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। और उससे पहले भी एक और बात कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो देखने के बाद अगर हेल्पफुल लगता है तो आप लाइक कर सकते हैं, नहीं लगता है तो डिसलाइक कर सकते हैं और रीज़न भी बता सकते हैं। सो येस, Jadavpur University की तरफ से ये नोटिफिकेशन है। सो आपको इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना होगा। यहाँ पे नोटिफिकेशंस आती हैं। सबसे पहले नोटिफिकेशन या ये जो कुछ टैब्स या सेक्शंस आपको दिख रहे हैं, इसमें डिफरेंट डिफरेंट है। तो एडमिशन वाला ही पहले ओपन होता है। हम इसे रिफ्रेश करते हैं क्योंकि जो न्यूज़ है वो थोड़ी ऊपर स्क्रॉल हो चुकी है। तो देखिए, ये सबसे फर्स्ट न्यूज़ है, notice dated twelve Feb, admission to PhD program, right. So इसी को हम क्लिक करेंगे तो जो इससे रिलेटेड डिटेल्स हैं वो हम डाउनलोड कर पाएंगे। तो जब आप क्लिक करेंगे तो आपने देखा ये क्लिक here for detail का ऑप्शन ओपन हुआ और इसी को हम ओपन करेंगे, डाउनलोड करते हैं और फिर इसे देखते हैं। जी, तो ये डाउनलोड होगा। ट्वेल्थ फेब को ये नोटिफिकेशन आया हुआ है, राइट। तो देखिए, admission to PhD program session 2021, ठीक है। सो न्यू सेशन के लिए है। एप्लीकेशंस are invited किस किस डिपार्टमेंट्स में? So Bengali, economics, education, English, history, library and information science, philosophy, physical education, Sanskrit and sociology, right. जब आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे, ओपन करने के बाद ये जो आपको ब्लू कलर से लिंक दिख रहा है, इसमें आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और बाकी डिटेल्स मिलेंगी, राइट। सो इन केस आपको देखना है, ऑब्वियसली अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपको देखना होगा, तो आप इस पर क्लिक करिएगा या सिर्फ इसे कॉपी पेस्ट कर दीजिएगा ब्राउज़र पे। आपको ये लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। सो आप उसके थ्रू भी जाकर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डायरेक्टली चेक कर सकते हैं, राइट। उसके बाद यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन हैं, सो आप इसको भी देख लीजिएगा कि क्या है। तो हम ही देख लेते हैं। सो दो पॉइंट्स नोट में मेंशन। सबसे पहले तो जो भी अप्लाई करना चाहते हैं उन्हें टू ईयर का मास्टर्स प्रोग्राम, ठीक है, या कोई भी इक्विवेलेंट डिग्री, बेसिकली मास्टर्स या पीजी लेवल की, या तो एमए किया हो या कोई और डिग्री हो, टू ईयर की आपको होनी चाहिए आपके पास, राइट। उसके अलावा सेकंड है, जिन्होंने एमए या इक्विवेलेंट डिग्री जो है वो टू ईयर का ना करके कुछ कम का किया है, ठीक है, कम ड्यूरेशन का, तो उन्हें भी ये कंडीशन है कि टोटल फाइव ईयर्स उनका यूजी प्लस पीजी का होना चाहिए, जो कि यूजुअली होता है ना three plus two B S C M S C या B A M A. So उस पैटर्न में आपको U G P G five years होना चाहिए। उसके बाद अगर आपका ये जो इक्विवेलेंट डिग्री वाला है ये दो ईयर्स से कम हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो आप अप्लाई मत कीजिएगा।
सो प्रोसेस ऑफ एप्लीकेशन आपको प्रिस्क्राइब फॉर्म मिल जाएगा इनकी वेबसाइट से, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी। सो आप उसे डाउनलोड करेंगे। उसके बाद आपको एप्लीकेशन फ़ी भी पे करनी है 500 पर सब्जेक्ट, राइट। ऑनलाइन पे करनी है एस बी आई कलेक्ट के थ्रू। पेमेंट के बाद ये जो डाउनलोडेड फॉर्म है ये आपको सबमिट करना है ऑन एंड फ्रॉम, ठीक है। मतलब 12 फरवरी से स्टा-, स्टार्ट हुआ है तो 12 फरवरी या उसके बाद आप कर सकते हैं submit along with online pay receipt, ठीक है। बेसिकली जब आप ये पेमेंट करेंगे तो उसकी रिसीट आपके पास होनी चाहिए, तो वो जो रिसिप्ट है वो भी आपको सबमिट करनी है। उसके साथ ये जो डाउनलोडेड फॉर्म है उसे भी फिल करके सबमिट करना है, और साथ में जितने भी टेस्टिमोनियल्स हैं ये सभी कहाँ पे सबमिट करना है तो आपको इनके जो PhD सेल है आर्ट्स का वहाँ पे जाकर सबमिट करना होगा। यूनिवर्सिटी का मेन कैंपस बेसिकली जो कि कोलकाता में है, प्रॉपर एड्रेस भी यहाँ पे गिवन है, ठीक है। सो आई होप क्लियर होगा। डाउनलोड करना है फॉर्म, उसके साथ में पेमेंट करने वाली जो रिसिप्ट है वो और जितने भी टेस्टिमोनियल्स हैं वो सभी आपको जाकर सबमिट करनी है। 12 फरवरी से कभी भी आप कर सकते हैं। कब तक? 1 मार्च तक। सो लास्ट डेट पेमेंट की है 1 March. So okay sorry, so payment की 1 मार्च है, जो सबमिशन की है वो 3 मार्च है। तो इन केस आप 1 तारीख तक पे करें तो भी आप 3 मार्च शाम के 4:30 बजे तक जाकर सबमिट कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन को। सो हाईलाइटेड है, ये हाईलाइट ऑलरेडी हुआ है तो इसलिए प्लीज़ ध्यान रखिएगा डेट्स का। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो यहाँ पे मेंशनड है, दैट इज़ एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। सो फोटोग्राफ्स हैं पासपोर्ट साइज़, देन यहाँ पे टेस्टेड सारी कॉपीज़ होंगी इन इन आपके सर्टिफिकेट्स वगैरह की, ठीक है। उसके अलावा एमफिल से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन है, और इन्फॉर्मेशन मतलब क्या चीज़ आपको सबमिट करना है वो, और साथ में ये ऑनलाइन पे रिसीट, ठीक है। सो इसे अच्छे से देखिएगा, सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं। जो आपका टेस्ट होगा एंट्रेंस वो 2 आवर्स का होगा, ठीक है, और सिर्फ इकोनॉमिक्स के लिए टू एंड हाफ आवर्स का होगा। रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद इंटरव्यू भी होगा, मतलब जो रिटन क्वालिफाई करेंगे उनका इंटरव्यू होगा। इस ये मोड है बेसिकली सेलेक्ट होने का, राइट। या इन या इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन का PhD का इनका जो वे है ये यही है, पहले रिटर्न होगा देन इंटरव्यू होगा, राइट। तो अब इसके बाद एमफिल जिनके पास है डिग्री या जिन्होंने एमफिल किया हुआ है उनसे रिलेटेड कुछ नोटिफिकेशन, तो यही है कि जो भी कैंडिडेट है who has an MPhil degree and was admitted to MPhil program, that, that is MPhil degree है और वो एमफिल उनका जो हुआ था सिलेक्शन वो रिटन टेस्ट के थ्रू हुआ था, या अगर वो नेट सेट वगैरह क्वालिफाइड हैं तो वो एग्जेम्प्टेड हैं रिटन टेस्ट से और उन्हें डायरेक्टली बुलाया जा सकता है, और बाकी लोगों को रिटन टेस्ट देना है, ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे एमफिल वगैरह के लिए जो भी नोटिफिकेशन है, सो अगर आप एमफिल हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एल्स नहीं है। तो बंगाली के लिए यहाँ पे अगर बंगाली में किया है तो आप रिटन टेस्ट से एग्जेम्प, एग्जेम्प्टेड होंगे और कोर्स वर्क से भी एग्जेम्प्टेड होंगे। नेट स्लेट या नेट और सेट है अगर आपके पास बंगाली में तो भी आप एग्जेम्प्टेड हैं, राइट। सो अगर आप एमफिल वगैरह से हैं सो प्लीज़ आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज चीज़ें मेंशन है।
अब हम जो नॉर्मल सब्जेक्ट्स वगैरह हैं, जैसे बंगाली है तो उसके लिए रेलिवेंट सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं, ये सभी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है, राइट। उसके बाद अब यहाँ पे जो हाईलाइटेड पार्ट है वो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है। सो जिनके पास टू ईयर की डिग्री है, एमफिल डिग्री किसी और यूनिवर्सिटी से, इनकी यूनिवर्सिटी के अलावा, तो आपको एक सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा किसी अथॉरिटी से जो कि बोल रहे हों कि आपका जो टेस्ट है वो रिटन टेस्ट के थ्रू हुआ था और रिसर्च मेथडोलॉजी का एक प्रॉपर पूरा पेपर आपने सेमेस्टर में बेसिकली पढ़ा है, ठीक है, तब आपको एग्जाम्पशन मिलेगा इनके कोर्स वर्क से, एल्स आपको PhD में भी कोर्स वर्क करना पड़ेगा। यहाँ पे प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स हैं आपको सबमिट करने हैं, वो लिखा हुआ है। अब डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसी है, बंगाली डिपार्टमेंट्स में डिपार्टमेंट में ए, एट वैकेंसी है, आठ, इकोनॉमिक्स में टेन, आप कैटेगरी वाइज देख लीजिएगा, एजुकेशन में ट्वेल्व, इंग्लिश में इलेवन और हिस्ट्री में है ट्वेल्व, लाइब्रेरी में है एट, लाइब्रेरी साइंस में, देन फिलोसफी में ट्वेल्व और ब्रॉड एरियाज भी मेंशन है, देन फिजिकल एजुकेशन में टेन, संस्कृत में ट्वेल्व और सोशियोलॉजी में फोर, राइट। सो आप इसे देख लीजिए अच्छे से, सारी चीज़ें एक बार पढ़ लीजिएगा, जितनी भी चीज़ें यहाँ पे मेंशन है सारी इन्फॉर्मेशन वो ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे एडमिशन कौन कौन से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो नहीं लेंगे, किन्हें किन्हें अप्लाई नहीं करना है वो भी लिखा हुआ है। So an applicant shall not be considered for admission if she is on या ही इज़ ऑलरेडी एनरोल्ड। अगर आप कहीं भी PhD प्रोग्राम में एनरोल हैं तो आपको कंसिडर नहीं किया जाएगा। अगर आप टू ईयर का एमफिल का कोर्स कर रहे हैं, ठीक है, और आपने सबमिट अभी तक नहीं किया है, okay wait, so he और she is pursuing two year MPhil in the relevant subject और हैज़ सबमिटेड एमफिल डिसर्टेशन, बट मतलब प्रॉपरली पूरा आपका वाइवा के साथ सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं हैं, ठीक है, एक मार्च से पहले तक एमफिल की, तब भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और अगर आपने एमए की डिग्री लास्ट डेट से पहले नहीं, दैट इज़ ए तीन मार्च से पहले अगर आपने ये सारी आपकी डिग्री कंप्लीट नहीं है एम एम ए की डिग्री, तो भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, राइट। उसके बाद एप्लीकेशंस की डेट मैंने बताई ट्वेल्व फेब से स्टार्ट होके थर्ड मार्च तक है। लास्ट डेट पेमेंट की है फर्स्ट ऑफ मार्च। बाकी सारी चीज़ें आपको नोटिफाई बाद में की जाएगी कि एग्ज़ाम कब होगा एंड ऑल। आप जब जाएंगे इंटरव्यू देने तब आपको एस ओ पी लेकर जाना पड़ेगा। S O P in the sense statement of purpose, right, किस रिसर्च एरिया में या किस फील्ड में आप रिसर्च करना चाहते हैं और बाकी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं। इकोनॉमिक्स के लिए लेटर्स ऑफ रिकमेंडेशन आपको लेके जाना है, जिसकी लिंक आपको यहाँ पे दी हुई है, आप इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। सो ये थी इन्फॉर्मेशन, ये सभी सब्जेक्ट्स हैं, सीट है और अब अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। रिटन टेस्ट होगा और एमफिल वाले कुछ कैंडिडेट्स एग्जेम्प्टेड हैं। सो येस, ये था video, that is it, thank you so much.